गर्मी की थर्ड डिग्री टॉर्चर जारी है। नौ तपे का आज तीसरा दिन है और भीषण गर्मी के कई शहरों में रिकॉर्ड टूट गए हैं। भोपाल, इंदौर समेत चालीस जिलों में भीषण गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है। तो वहीं मौसम विभाग रतलाम, धार, राजगढ़ में लू का रेड अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही तीस से ज्यादा जगहों पर लू का अलर्ट भी जारी हुआ है। तो खबर madhya pradesh में भीषण गर्मी का थर्ड डिग्री टॉर्चर जारी है। नौतपे का आज तीसरा दिन है और भीषण गर्मी के कई शहरों में रिकॉर्ड टूट गए हैं। भोपाल, इंदौर समेत छियालीस जिलों में भीषण गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है। तो वहीं मौसम विभाग रतलाम, धार, राजगढ़ में लू का रेड अलर्ट जारी किया गया। इसके साथ ही तीस से ज्यादा जगहों पर लू का भी अलर्ट जारी हुआ है। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं madhya pradesh में, जहां पर भीषण गर्मी का थर्ड डिग्री टॉर्चर देखने को मिल रहा है। घर से बाहर निकलना मुश्किल है। भोपाल, इंदौर में खास तौर पे सबसे ज्यादा heat देखने को मिलती है। लोगों का घरों से बाहर निकलना, किसी भी कामकाज के लिए बाहर जाना बहुत मुश्किल हो रहा है। और इसके साथ साथ जो वोल्टेज की समस्या वो भी हो रही है। ज़्यादा से ज़्यादा बिजली की उपयोगिता बढ़ गई है और लोगों ने आ, कई तरीके अपनाए हैं इस गर्मी से बचने के लिए। कुछ देसी नुस्खे भी हैं जिसे अपनाया जाता है ताकि इस भीषण गर्मी से कुछ बचाव किया जा सके। तरल पदार्थ लेते हुए नजर आते हैं, अपने आप को ढकने की कोशिश करते हैं, सीधे धूप के संपर्क में ना आए, भरपूर कोशिश होती है। और भीषण गर्मी की थर्ड डिग्री टॉर्चर नौतपे का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन भी देख पाते हैं कि कई जगहों पर तेज लू के थपेड़े पड़ रहे हैं। तो खंडवा में जल संकट के बीच अनूठा विरोध देखने को मिला, जहां कांग्रेस नेता और निगम नेता प्रतिपक्ष टावर पर चढ़ गए। निगम और कंपनी के खिलाफ विरोध जताया गया, दोनों के खिलाफ एफ I R दर्ज करने की मांग की गई। नर्मदा जल परियोजना में भ्रष्टाचार के खिलाफ आक्रोश देखने को मिला। आठ दिनों से शहर में गहराया हुआ है जल संकट। पिछले सात दिन में चार बार फूट चुकी है योजना की पाइप। दो सौ करोड़ से अधिक की योजना है नर्मदा जल। खंडवा में जल संकट के बीच अनूठा विरोध ही देखने को मिल रहा है, जहां कांग्रेस नेता और निगम नेता प्रतिपक्ष टावर पर चढ़े। निगम और कंपनी के खिलाफ विरोध जताया गया, दोनों के खिलाफ एफ I R दर्ज करने की मांग भी की गई है। नर्मदा जल परियोजना में भ्रष्टाचार के खिलाफ आक्रोश देखने को मिला। आठ दिनों में शहर में गहराया हुआ है जल संकट। पिछले सात दिन में चार बार जो पाइपलाइन है वो फूट चुकी है और दो सौ करोड़ से अधिक की योजना नर्मदा जल बताई जा रही है।
तो वहीं मुरैना के कैलारस कस्बे में बुजुर्ग की मौत का मामला सामने आया, जहां पर गर्मी से बुजुर्ग की मौत की आशंका व्यक्त की गई है। सड़क पर मृत मिला था, मृत हालत अवस्था में मिला था बुजुर्ग का शव। और नौतपा के तीसरे दिन गर्मी का प्रचंड प्रहार जारी है। सुबह दस बजे पारा पहुंचा इकतालीस डिग्री पार। दोपहर एक बजे से तीन बजे के बीच छियालीस डिग्री तक पहुंचेगा पारा और ये पैंतालीस डिग्री के पार जैसी पारा जाता है और ये बहुत हीट वेव महसूस किया जाता है। गर्म हवाएं चलती हैं, लू के थपेड़े पड़ते हैं और इस दौरान एक बुजुर्ग की मौत हो गई। तो गर्मी से बुजुर्ग की मौत की आशंका व्यक्त की गई है। बुजुर्ग का शव बरामद किया गया है। मुरैना का पूरा मामला है और गर्मी इन दिनों पूरे चरम पर है।